एक चीज धामी साहब, जरूर मैं आपसे उसका जवाब चाहता हूं। देखिए, कुछ लोग होते हैं उसमें राजनीति भी करते हैं ऐसे मौकों पर भी, और कुछ लोग होते हैं उसमें कोई ना कोई कसर ढूंढने की कोशिश करते हैं। इस अभियान के साथ भी ऐसा चल रहा है। कांग्रेस पार्टी के एक लीडर ने यह कहा कि हमारा देश चांद तक पहुंच गया, लेकिन हम 50 मीटर का मलबा काटने में हमको 17 दिन लग गए। क्या जवाब देंगे आप इस बात का?
देखिए, ये वो लोग हैं जो केवल किसी भी चीज पर मेक मीन निकालने पर विश्वास करते हैं, केवल बोलने पर विश्वास करते हैं। मैं इतना ही कह सकता हूं कि आज तक देश के अंदर जितने भी रेस्क्यू अभियान चले होंगे उसमें से ये सबसे कठिन था, उसमें से एक सबसे कठिन में से यह भी एक था। और इसमें पूरे देश दुनिया की जितनी टेक्नोलॉजी है उतनी टेक्नोलॉजी यहाँ हमारे यहाँ पर सिलक्यारा में पहुंची थी, जितने विशेषज्ञ थे वो पहुंचे थे। और शायद मोदी जी पहले प्रधानमंत्री होंगे जिन्होंने एक रेस्क्यू अभियान में एक दिन का भी नागा किए बिना लगातार, मैंने कहा कि अपने बेटे बेटियों की तरह, घर के बच्चों की तरह, अपने माँ बाप की तरह हमारे 41 श्रमिक भाइयों की चिंता की है। ये उनके लिए जवाब है जिन्होंने देश की सत्ता पर लंबे समय तक काम किया है, लंबे समय तक शासन करने का काम किया है। उनके समय में आपदाएं आई हैं, हमारे ही प्रदेश में आपदा आई थी उनके समय में। शायद कभी किसी प्रधानमंत्री ने दूरभाष पर तो बात आना तो छोड़िए, दूरभाष पर भी बात की हो। तो इस प्रकार की घटनाएं ये आने वाले समय के लिए भी एक तरह से जो राजनीति के क्षेत्र में काम करते हैं या उन लोगों के लिए भी एक नजीर है कि केवल बोलना नहीं चाहिए बल्कि करके दिखाना चाहिए। हमारे प्रधानमंत्री जी ऐसे हैं जो उन्होंने एक संस्कार पूरे देश के अंदर, सरकारी विभागों में, राज्यों में, केंद्र में, सब जगह इस प्रकार का डेवलप किया है कि अब लोग काम करने पर विश्वास करते हैं और हम लोग वही काम कर रहे हैं। उसी का परिणाम है जो कहते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है। ये लोगों ने, देश ने, दुनिया ने इसको देखा है।
अंतिम प्रश्न धामी जी मेरा कि इस हादसे का सबक क्या है? ये भी चर्चा है कि अब जितनी परियोजनाएं चल रही हैं सबका सेफ्टी ऑडिट भी किया जाएगा।
नहीं, सेफ्टी ऑडिट का आदेश तो भारत सरकार का हो गया है, लेकिन हमारे राज्य के अंदर और भी ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, अलग अलग एजेंसियां उन पर काम कर रही है। हम सभी की समीक्षा करेंगे क्योंकि हमारे यहाँ टनल और ये जो <clears throat> technology है इसके कारण से काफ़ी आसानी भी होने वाली है। कठिन भौगोलिक परिस्थिति है लेकिन सुरक्षा भी जरूरी है। इसके साथ साथ जहाँ इन सब प्रोजेक्टों के कारण से हमारे यहाँ चार धाम, ऑल वेदर रोडें बनने से, भारतमाला श्रृंखला की सड़कें बनने से, रेल की परियोजना पर काम होने से तेजी से आज हमारा पर्यटन बढ़ा है, लोगों की संख्या कई गुना बढ़ी है। 56 लाख लोगों से भी ज़्यादा लोग इस बार हमारी चार धाम यात्रा में आए हैं। तो ये बनना भी जरूरी है, लेकिन इसके साथ साथ इकोलॉजी का भी हम ख्याल रखेंगे। दोनों इकोलॉजी और इकोनॉमी दोनों बैलेंस होती रहे, दोनों एक साथ चले, उस पर हमारा फोकस होगा।
जी।